मंदिर से आ गए हैं पुजा करके अभी साम का छे से उपर हो रहा है सवा छे या छे बीस हो रहा होगा विस टैम मंदिर से पुजा करके भी आ गए राखी भी बान लिए और इधर अपढ़ना भी बैठी हुई है मेरे पास कुछ देख रही है मोबाइल में सुबह से तो भद्रा काल लगा हुआ था इस वजे से राखी नहीं बान सकते थे उस टैम डेड़ बजे की बाद भद्रा काल खतम हुआ है तो हर किसी ने डेड़ बजे की बादे राखी बाना है हर जगा आप लोग का आज का दिन कैसा रहा कैसा है और आज तक का दिन कैसा गया इस सब बताईएगा कमेंट में अब इसाम की टाइम छट पे जैसे सुबा की टाइम छट पे अच्छा लगता है वैसे ही साम की टाइम भी छट पे बहुत अच्छा लगता है अभी आज सावन का सुमारी कल लाश्ट दिन था और आज सुमार भी है तो आज तो फास्टिंग था तो चार पाच बजे आए मंदिर से पूजा करके और तब राखी बाने उसके बाद तब फिर सर्वत वगरा पिये हैं और थोड़ दिन पहले पी के बस सर्वत पी के छट पर आया है सोचे कि थोड़ा सा ब्लॉड ब्लॉड सूट कर लेते हैं छोटा से ब्लॉड है कोई ज्यादा बड़ा ब्लॉड नहीं बनाएंगे कि बोरिंग लगे गर्मी बहुत ज़्यादा है ना घर में छट पे हर जगा बाहर गर्मी ही लग रही है जब बारिस नहीं होती है गर्मी पूरा हो जाता है बारिस होगा तभी थोड़ा ठंड़ा लगेगा अभी यह आस्मान ऐसा दिखे रहा है अब ब्लॉक को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे बस ही बोल देंगे कि हाँ आप सभी को हैपी सावन हैपी रच्छा बंधन हैपी रच्छा बंधन टू आल अफ यू आप लोग खुश रहे हम लोग भी खुश रहे आप लोग अच्छे से रहे हम लोग भी अच्छे से रहे हैं गूड इवनिंग गूड नाइट बाबाई